तो अगर गाइस मैं आपको बताऊं कि आज मैं आपको एक ऐसा पैक बताने वाली हूं, टू इन वन काम करेगा, आपके facialHair को, अपर लिप्स के हेयर को तो रिमूव करेगा ही, बट साथ ही साथ आपके माउथ के आजू बाजू अगर बहुत ज़्यादा डार्कनेस है, कई सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होती है, तो उससे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। हंड्रेड परसेंट सेफ, नेचुरल है, कोई भी पैसा आपको यहाँ पर इन्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा और आपको बिना कोई पेन के आपको रिजल्ट मिल जाएगा। Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. तो मैं हूं वन्ना। तो टाइटल आपने पढ़ लिया है। आज मैं आपको चेहरे के जो facialHair होते हैं या तो अपर लिप्स के हेयर होते उसको नेचुरली कैसे फटाफट रिमूव करें वो वीडियो आपको बताने वाली हूँ। पेन यहाँ पर बिल्कुल नहीं होगा, बिना पेन के, बिना कोई पैसे इन्वेस्ट किए आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छा घरेलू नुस्खा बताने वाली हूँ। आपने देखा होगा कि facialHair को रिमूव करने के लिए वैसे तो कई सारी ट्रीटमेंट अवेलेबल है, आप लेजर ट्रीटमेंट भी ले सकते हो। लेज़र ट्रीटमेंट में you know एक या दो साल के लिए आपके हेयर रिमूव हो जाते हैं, खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, बट खर्चा करने के बाद भी जो हेयर होते हैं ना वो तो दो साल के बाद या तो तीन साल के बाद फिर से वापस आ ही जाते हैं। दूसरा तरीका जो हम रेगुलर यूज़ करते हैं, थ्रेडिंग करवाते हैं या तो वैक्सिंग करवाते हैं। कई सारे लोग आप आपको you know facial hair को रिमूव करने के लिए वैक्सिंग जो स्ट्रिप आती है उसका इस्तेमाल करने के लिए भी आपको सजेस्ट करेंगे, बट मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगी, क्योंकि जो वैक्सिंग की स्ट्रिप होती है ना वो अगर हम हमारे फेस के ऊपर यूज़ करेंगे ना तो आपका फेस का एरिया बहुत ज़्यादा डार्क भी पड़ सकता है, या तो जब हम facialHair को निकालने के लिए वो स्ट्रिप को निकालते हैं ना तो हमारी फेस की जो स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और सेंसिटिव होती है, तो आपको रेडनेस हो सकती है या तो आपकी स्किन you know damage हो सकती है। तो आप कभी भी facialHair की जो स्ट्रिप आती है ना वो फेस के लिए इस्तेमाल मत करना। अगर आप you know अगर आपको आता है उसको यूज़ करने का परफेक्ट तरीका तो वो आप कर सकते हो। दूसरा तरीका कि कई सारे लोगों कई सारी हेयर क्रीम अवेलेबल है, तो हेयर क्रीम में आपका जो स्किन का एरिया है वो बहुत ज़्यादा डार्क पड़ सकता है या तो कई सारी आपको रिएक्शन आ सकता है। तो इससे तो अच्छा है कि आप you know कोई ऐसा घरेलू पैक मैं आपको बताऊं जिसे नेचुरल तरीके से थोड़ा टाइम लगेगा बट आपके facialHair या तो अपर लिप्स के हेयर से आपको छुटकारा मिल जाएगा और बिना कोई पेन के और बिना कोई खर्चा यहाँ पर किए। और वैसे भी फेशियल रेजर भी अवेलेबल है मार्केट में, अगर आपको उसको यूज़ करने का तरीका आता है तो डेफिनेटली गो फॉर it आता है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो चलिए, अगर आपको D I Y natural pack आप जानना है तो आज का पूरा वीडियो देखना, थोड़ा सा लंबा वीडियो होगा, तो अगर आप चाहो तो वीडियो पूरा देख सकते हो। अगर आपको बोर अगर आप बोर हो रहे हो तो आप वीडियो को स्किप करके सिर्फ डी I Y pack ही देख सकते हो। मेरे चैनल में करंटली एक गिव अवे चल रहा है, मैं यहाँ पर पिक्चर इंसर्ट कर दूंगी। अगर आप न्यू सब्सक्राइबर हो तो आपको मैं जल्दी से बता देती हूँ।
आपको लिखना क्या है वो भी आपको यहाँ पर स्क्रीन पर मैंने मेंशन कर दिया है। Without any delay let's start. Video आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे, पसंद आए तो लाइक कर सकते हो, क्योंकि लाइक करना टोटली फ्री है। सबसे पहली हमें जो मेन इंपॉर्टेंट चीज चाहिए ये पैक को बनाने के लिए वो है वन टेबलस्पून जितना आपको गेहूं का आटा, जिसे हम रोटी बनाते हैं, वीट फ्लावर जिसको बोलते हैं, वो लेना है। ये बहुत ही ज़्यादा चिकना होता है और इससे हमारे बाल you know पतले होते हैं सबसे पहले, फिर धीरे धीरे करके जड़ से रिमूव होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, सेफ है और नेचुरल है। अगर आप टीनेजर हो ना तो भी आप ये पैक को इस्तेमाल कर सकते हो। तो सबसे पहला यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा लिया है। नेक्स्ट यहाँ पर हमें जो चीज़ चाहिए वो है, जितना हमें यहाँ पर गेहूं का आटा लिया था उतना ही हमें यहाँ पर बेसन लेना है, यानी वन टेबलस्पून जितना हमें यहाँ पर बेसन लेना है। अब आपको इसमें पिंच ऑफ टर्मरिक यानी हल्दी ऐड करनी है। नेक्स्ट हमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ मिलानी है वो है आपको कोई भी ऑयल मिलाना है। अगर आपके पास नारियल का तेल है तो आप वो मिलाइए, अगर आपके पास बादाम का ऑयल है या तो आपके पास कोकोनट ऑयल है तो वो आप वो भी मिला सकते हो। पर मैं पाँच से छः बूंद बादाम का ऑयल मिला रही हूँ। लास्ट में हमें यहाँ पर टू टेबलस्पून जितना कच्चा दूध लेना है। I know कि आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जिनको कच्चा दूध सूट नहीं करता है, तो कोई बात नहीं, आप इसके बदले रोज़ वाटर यानी गुलाब जल भी ले सकते हो। तो यहाँ पर मैं टू टेबलस्पून जितना दूध मिला रही हूँ। तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हो कि हमारा जो डी I Y pack है रेडी हो चुका है। कंसिस्टेंसी आपको ऐसी रखनी है, ड्रॉपिंग कंसिस्टेंसी आपको नहीं रखनी है, थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी आपको इसलिए रखनी है क्योंकि जब ये है, ये पैक को हम लगाएंगे तो इसको सूखने में ज़्यादा टाइम ना लगे, इसीलिए हमें थोड़ी थिक कंसिस्टेंसी रखनी है। आपको थोड़ी सी धीरज रखनी पड़ेगी, थोड़ा सा सब्र इसलिए रखना पड़ेगा क्योंकि ये डी I Y natural तरीका होता है, तो बालों को रिमूव करने में you know थोड़ा टाइम लग गया, ऐसे इंस्टेंट you know overnight कुछ भी नहीं हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, बट डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेगा। और ये पैक से आपको you know two in two in one result मिल जाएगा। माउथ के आजू बाजू का जो एरिया है वो भी यहाँ पर आपका ब्राइट हो जाएगा, पिगमेंटेशन रिमूव हो जाएगी और facialHair भी रिमूव हो जाएंगे। तो चलिए अब मैं आपको इसको लगाने का तरीका बता देती हूँ, साथ ही साथ निकालना कैसे है वो भी बता देती हूँ। जैसे मैंने आपको बताया कि सब लोगों का facialHair को रिमूव करने का अपना अपना खुद का तरीका होता है। कोई लोग वैक्सिंग करवाते हैं, थ्रेडिंग करवाते हैं। वैक्सिंग में हमारे जो बाल होते हैं वो जड़ से निकलते हैं, तो आने में थोड़ा टाइम लगता है। जब आप थ्रेडिंग करवाते हो तो थ्रेडिंग में भी पेन होता है, तो कई लोगों को पेन you know बर्दाश्त नहीं होता है। कोई लोग लेज़र ट्रीटमेंट करवाते हैं। अगर आपके पास इतने पैसे हैं तो आप लेज़र ट्रीटमेंट करवा सकते हो, बट लेज़र ट्रीटमेंट में भी दो या तीन साल में भी आपके हेयर फिर से वापस आ जाते हैं।
या तो अगर आपको फेशियल रेजर इस्तेमाल करना परफेक्टली आता है तो आप फेशियल रेजर इस्तेमाल कर सकते हो, उसमें भी आपके बाल सात या आठ दिन में या तो दस दिन में फिर से वापस आना स्टार्ट हो जाएंगे। ओके गाइस, तो यहाँ पर हमने जो पैक बनाया ना, आप चाहो तो पूरे फेस के ऊपर भी लगा सकते हो अगर आपको facialHair की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो, या तो आप you know मेरे जैसे अपर लिप्स के हेयर को रिमूव करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। फिलहाल यहाँ पर मैं सिर्फ अपर लिप्स के ऊपर ही लगाने वाली हूँ। अब सबसे पहले इसके बेनिफिट्स जान लेते हैं कि क्यों हमने ये सारी चीज़ें यहाँ पर यूज़ की है। जो वीट फ्लावर यानी गेहूं का आटा होता है वो बहुत ही ज़्यादा चिकना होता है। साथ ही साथ आज से नहीं सालों से you know आपने आपकी मम्मी ने, नानी ने या तो दादी ने इस तरीके का पैक हेयर को रिमूव करने के लिए आपको बताया ही होगा। यानी गेहूं का आटा, बेसन सालों से एक उपटन जैसे और हेयर को रिमूव करने के लिए, स्किन को निखारने के लिए हम यूज़ करते ही आ रहे हैं। साथ ही साथ माउथ के आजू बाजू जो भी डार्कनेस होती है, कालापन होता है या तो कोई भी निशान होते उसको रिमूव करने का काम भी ये पैक कर देता है। हमने इसमें ऑयल इसलिए मिलाया है क्योंकि जब ये पूरी तरीके से ड्राई हो जाएगा तो जब हम इसको निकाल निकालेंगे, रगड़ेंगे तो हमारी स्किन रेड ना हो, हमारी स्किन डैमेज ना हो, इसलिए हमने ऑयल मिलाया है। और दूध भी एक तरीके से आपके बालों को you know week करने के लिए जड़ से निकालने का काम करता है। आपकी स्किन वहाँ पर बहुत ज़्यादा ड्राई तो सॉफ्ट बनाने का काम करता है और हल्दी आपके जो डार्क पेचेस है उसको ब्राइटन करने का काम करती है। तो मैंने यहाँ पर अपर लिप्स के एरिया पर अच्छी तरीके से इसको अप्लाई कर लिया है। अब आपको इसे बीस पच्चीस मिनट तक के लिए सूखने के लिए छोड़ देना है क्योंकि इसको सूखने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तब तक आप आपके मोबाइल में you know कुछ काम कर लीजिए या तो कुछ कुछ घर का काम कर लीजिए। तो जब तक ये ड्राई हो जाए उसके बाद मैं आप सबको मिलती हूँ।
यहाँ पर मैंने जो अपर लिप्स के हेयर के ऊपर पैक लगाया था वो कम्प्लीटली ड्राई हो चुका है। अब आपको क्या करना है कि आपकी जो हेयर की डायरेक्शन है उसकी ऑपोजिट साइड सर्कुलर मोशन में आपको मसाज करनी है हल्के तरीके से। इस तरीके से अगर आप डेली बेसिस पर ये पैक लगाओगे ना तो आपके हेयर की जो जड़ होगी वो काफ़ी वीक हो जाएगी। धीरे धीरे करके आपके जो बाल होंगे वो झड़ना स्टार्ट हो जाएंगे, वीक होते जाएंगे और जहाँ पर आपको facialHair की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो सर्कुलर मोशन में आपको रब करना है, निकालना है, रेसेस बिल्कुल भी नहीं आएंगे क्योंकि हमने इसमें ऑयल मिला है। इसके बाद आप पानी की मदद से वो एरिया धो लीजिए।
तो यहाँ पर ये पैक को निकालने के बाद आप कोई क्रीम लगा लीजिए या तो कोई मॉइस्चराइजर लगा लीजिए। आज से नहीं गई, सालों से आपने सुना ही होगा या तो आपकी मम्मी, नानी या तो दादी ने बताया होगा कि उन लोगों के ज़माने में गेहूं के आटे का पैक, बेसन के पैक ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते थे क्योंकि वो टाइम पर इतनी ज़्यादा ट्रीटमेंट भी अवेलेबल नहीं थी। तो उन लोगों के चेहरे पर इतने ज़्यादा फाइन facialHair आपको नहीं दिखाई दे रहे होंगे क्योंकि ये जो नेचुरल तरीका होता है वो थोड़ा टाइम तो ऑब्वियसली लेता ही है, बट आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है। तो अगर आप you know upper lips के हेयर से या तो आ, फेस के हेयर से बहुत ज़्यादा परेशान हो, आपको खर्चा नहीं करना है, या तो ना आपसे पेन बर्दाश्त होता है, ना आपको रेजर आपको थ्रेडिंग या तो वैक्सिंग करवानी है ना, कोई हेयर क्रीम इस्तेमाल करनी है ना, तो आप इस तरीके का डी I Y घर का बना पैक इस्तेमाल कर सकते हो। हफ्ते में स्टार्टिंग में आपको चार से पाँच बार लगाना पड़ेगा, तब जाके आपको रिजल्ट मिलेगा। धीरे धीरे करके आपके जो हेयर की जड़ होगी ना वो बहुत ज़्यादा वीक होती जाएगी। वीक होने के बाद आपके जो फाइन facial hair होंगे ना वो जड़ से निकल जाएंगे। थोड़ा टाइम ऑब्वियसली लगेगा ही, दो तीन महीने में आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो अगर आप you know चेहरे के फाइन facial hair से बहुत ज़्यादा परेशान हो, अपर लिप्स के हेयर से बहुत ज़्यादा परेशान हो, तो आप ये नुस्खा ट्राई कर सकते हो। ये इतना ज़्यादा सेफ और नेचुरल है कि टीनेज से लेकर बीस तीस चालीस या पचास साल तक के हो ना तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। और ये पैक को इस्तेमाल करने के एक नहीं बहुत सारे फ़ायदे हैं। कालापन हटाएगा, साथ ही साथ माउथ के आजू बाजू जो डार्क पैचेस पड़ जाते हैं जो बहुत ज़्यादा ख़राब दिखते हैं उसको रिमूव करने का भी ये काम करेगा। और इसी तरह के वीडियोस आपको मेरे चैनल में बहुत सारे मिल जाएंगे, जो आप यहाँ पर क्लिक करके उसको देख सकते हो, या तो आपकी कोई स्पेशल रिक्वेस्ट है तो आप मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye guys, love you all.